जो छात्र जिस चीज़ से परेशान थे इतने दिन से कि उनकी जो कॉलेज की परीक्षाएं हैं वो होंगी या नहीं होंगी, जो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर थे उनके तो पहले ही प्रमोट कर दिया गया था, लेकिन फाइनल ईयर और रीअपीयर वाले कैंडिडेट्स के लिए मन में जो है वो शंका थी कि उनके एग्ज़ाम होंगे कि नहीं होंगे। लेकिन यूनिवर्सिटीज़ ने जो है पहले कहा, कहा था कि हाँ एग्ज़ाम होंगे, और जो हायर एजुकेशन ऑफ हरियाणा है वहाँ पर भी नोटिस आ चुका था कि उनके एग्ज़ाम होंगे। लेकिन जो कल ही नोटिस आया था वो सारे मैंने आपको बता दी थी डिटेल, उसकी एक एक पॉइंट मैंने आपको बता दिया था। लेकिन किसी भी यूनिवर्सिटी की तरफ से अभी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है। उनके भी अपडेट आनी बाकी है, क्योंकि कुछ डाउट्स हैं अभी भी हैं, जो कि जैसे कि फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट हैं उनका क्या होगा, जो कि डिस्टेंस की बात कर रहे हैं, डिस्टेंस के फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स। तो पूरी जो डिटेल है वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, जो एक एक पॉइंट आपके क्लियर करने वाला हूँ इसमें। तो देखिए पहला पॉइंट यहाँ पर आपका रहेगा। तो देखिए जो न्यूज़पेपर्स है, सारे न्यूज़पेपर्स में आपको सभी यही कटिंग्स आपको देखने को मिलेंगी आज के टाइम में। देखिए यहाँ पर क्या है, आपके एग्जाम जो कैंसिल हो गए हैं। देखिए यहाँ पर नहीं होंगी अंतिम और शेष सेमेस्टर की परीक्षाएं, प्रमोट होंगे विद्यार्थी। इसके अलावा देखिए यहाँ पर पिछले सेमेस्टर और इंटरनल असेसमेंट के औसत आधार के पर ही जो है प्रमोट होंगे विद्यार्थी। अब इसके अलावा देखिए यहाँ पर यूनिवर्सिटी और कॉलेज में नहीं होगी परीक्षा, प्रमोट होंगे छात्र। तो ये सारे के सारे अखबारों में आपको जो कटिंग देखने को मिलेगी आज के तारीख में। यूनिवर्सिटी तकनीकी शिक्षा संस्थानों में नहीं होगी अंतिम वर्ष की परीक्षाएं। तो अब देखिए जो आपके क्वेश्चन है वो यहाँ पर बात कर लेते हैं उसके बारे में। तो देखिए यहाँ पर कि जो एन एस यू आई के जो दिव्यांशी बुद्धि राजा है और इंसो जो आपका एक छात्र संगठन है, इन्होंने बहुत मेहनत की थी आपके एग्जाम को कैंसिल करवाने में, क्योंकि आप जानते हैं कि फाइनल ईयर वाले जो छात्र हैं उन पर भी तो कोरोना का खतरा है, जो reappear वाले हैं उन पर भी तो कोरोना का खतरा है। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने जो है इसके खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया था और कोर्ट में भी वो गए थे, जो है बाकायदा वो कोर्ट में भी गए थे, वहाँ पर जो है अर्जी लगाई थी और कोर्ट ने 25 जून तक जो है सरकार को टाइम दिया था। तो सरकार ने कोर्ट की जो है सुनवाई अगली होने से पहले ही अपना फैसला बदल दिया और ये आपके हक में फैसला दे दिया। अब देखिए यहाँ पर कि जो Pass आउट के जो छात्र हैं, जो Pass आउट हो चुके हैं और जो डिस्टेंस वाले कैंडिडेट हैं, पॉलिटेक्निक वाले हैं, बीटेक या इंजीनियरिंग वाले हैं, उनका क्या होगा। तो बता देता हूँ मैं कि सभी जो कैंडिडेट्स हैं सभी को पास कर दिया गया है। बेशक आप Pass आउट हो, Pass आउट में अगर आपकी पहले कोई री अटकी हुई है तो आपको उसी के जो उसी टाइम के आपके जो पहले के एग्ज़ाम थे उससे पहले के उनके बेस पर आपको जो है एवरेज मार्क्स देकर आपको पास कर दिया जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कि जो यूनिवर्सिटीज़ है उन्होंने कोई भी नोटिस अभी जारी नहीं किया है, तो अभी आप एक बार नोटिस का और इंतज़ार कर लें, उससे और जो है क्लैरिफाई हो जाएगा कि कौन से कौन से एग्ज़ाम जो है किस तरह से आपके पास करवाए जाएंगे, उसमें क्लैरिफाई कर दिया जाएगा। तो वो नोटिस आते ही मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म कर दूंगा। तो अब देखिए जो इम्प्रूवमेंट के लिए अगर आप परीक्षा देना चाहें बाद में तो वो भी आप दे सकेंगे, ये आपके पास ऑप्शन रहेगा अगर आप चाहें तो।
क्योंकि आपको लगता हो कि आपके मार्क्स पहले वाले एग्जाम्स में अच्छे नहीं आए थे और आपकी सोच थी कि आप आगे तैयारी करके जो अच्छे मार्क्स ले लेंगे आगे, तो आपके पास ये मौका रहेगा। जब हालात सामान्य होंगे तो आपको जो है दोबारा मौका दिया जाएगा। अब देखिए जो प्रैक्टिकल एग्जाम्स थे, तो प्रैक्टिकल एग्जाम की बात करें तो वहाँ पर भी जो आपके थ्योरी के 80% मार्क्स को प्रैक्टिकल में जोड़ दिया जाएगा और आपका प्रैक्टिकल नहीं होगा और आपके प्रैक्टिकल के जो मार्क्स हैं इस तरह से जो है वो जो फाइनल है वो कर दिए जाएंगे। अब इसके बाद जो सबसे बड़ी दिक्कत थी वो ये थी कि जो डिस्टेंस के फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, जिनकी ना तो कोई प्रैक्टिकल होती है, जैसे कि बीए है, बीए में डिस्टेंस में कोई प्रैक्टिकल नहीं होती है एमडी यूनिवर्सिटी में, तो उनका क्या किया जाएगा? तो उनका जो है भाई उससे जो है क्लैरिफाई होगा। जो एमडी यूनिवर्सिटी अपना नोटिस जारी करेगी, उस नोटिस में क्या पॉइंट देगी उसके बारे में, उसमें जो है क्लैरिफाई हो पाएगा। लेकिन जो नोटिस जो हायर एजुकेशन की ओर से आया था उसमें ये बात क्लैरिफाई नहीं हो पाई कि फर्स्ट ईयर डिस्टेंस के जो स्टूडेंट हैं बीए के उनका क्या होगा। तो वही नोटिस आएगा, उसी में बत, जो है पता लगेगा। नोटिस आते ही मैं आपको जरूर इन्फॉर्म जो उसमें कर दूंगा। तब तक आप हमारे चैनल से जरूर जुड़े रहना और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा लेना और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, ताकि वीडियो मैं अपलोड करूं और आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और ये वीडियो पसंद आई है तो जरूर वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर देना। और जो अगर ये वीडियो हमारे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करके फॉलो कर लें और नोटिफिकेशन वहाँ पर भी ऑन कर लें।